नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल आज की न्यूज़ पर। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको पांडुपोल के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, पांडुपोल जयपुर जिले से कुछ ही दूरी पर स्थित अलवर जिले के सरिस्का अभयारण्य पर स्थित है। और दोस्तों, नीचे एक टेम्पल बना हुआ है जिसमें हनुमान जी की लेटी हुई मुद्रा है। दोस्तों, उस मंदिर का नाम पांडुपोल हनुमान मंदिर है। दोस्तों, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जब पांडव अलवर जिले में आए तो दोस्तों वो एक ऐसे स्थान पर आ गए जहां उनको कोई भी रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। दोस्तों, चारों तरफ उन्हें चट्टान ही चट्टान दिखाई दे रही थी। दोस्तों, इसलिए भीम ने अपनी गदा से उस चट्टान पर ऐसा प्रहार किया कि वो चट्टान चकनाचूर हो गई और उन्हें आर पार जाने का एक रास्ता मिल गया। दोस्तों, उस स्थान को पांडुपोल के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों, बताया जाता है कि ऊपर पांडुपोल पर जो तालाब बने हुए हैं वो तालाब ऐसे ही नहीं बने हैं। दोस्तों, arjun ने अपनी तीर कमान से पांडुपोल के ऊपर एक ऐसा छेद बना दिया, वो छेद नीचे समुद्र की गहराई तक जा रहा है। और दोस्तों, उस छेद से लगातार पानी बह रहा है। और दोस्तों, आज भी पांडुपोल पर एक ऐसा झरना बह रहा है जो सदियों से बहता आ रहा है। दोस्तों, पांडुपोल अरावली पर्वतमाला पर स्थित है। और दोस्तों, पांडुपोल सरिस्का अभ्यारण्य से चारों ओर घिरा हुआ है। दोस्तों, यहाँ पर आपको कई तरह के बाग देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों, पांडुपोल चारों तरफ हरियाली से घिरा हुआ एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर आपको सभी प्राकृतिक नज़ारे देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you for watching.